श्री राधे। मुनिवल्लभाधीश की जय। गोसाई जी परम दयालु की जय। श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय। श्रीनाथ प्यारे की जय। सब वैष्णवन को जय श्री कृष्ण। और श्रवण करें चौरासी Vaishnava Varta, वार्ता प्रसंग छह। और दामोदर दास को श्री आचार्य जी तीसरे दिन दर्शन देते, मार्ग की रहस्य वार्ता कहते, ऐसी कृपा करते। और कदाचित तीसरे दिन दर्शन न हो तो, तो ता दिन दामोदर दास के पेट में पीड़ा बहुत होती, अत्यंत कष्ट पावते और पाछे दर्शन हो तो तब तत्काल कष्ट निवृत्त हो जातो। ऐसी भांत केतेक वर्ष पर्यंत श्री आचार्य जी दर्शन दीनो, ऐसी कृपा करते। जो बात होती सो सब दामोदर दास श्री गुसाई जी के आगे कहते और मार्ग के प्रकार प्रकाश की वार्ता अहर्निश करते। श्री गुसाई जी दामोदर दास के ऊपर बहुत कृपा करते और कहते, जो दामोदर दास के हृदय में श्री आचार्य जी महाप्रभु सदा विराजे हैं। भाव प्रकाश, दामोदर दास को तीसरे दिन श्री आचार्य जी दर्शन देते ताको हेतु यह जो तीन दिन लो दर्शन को आवेशता में मगन रहतो। तीसरे दिन शरीर की सुधि होती, सो विरह कष्ट होतो, सो दर्शन कर फिर स्वरूपानंद में मगन हो जाते। वार्ता प्रसंग सात। और पहले दामोदर दास श्री गुसाई जी की आधी गादी दाव के बैठते। सो एक दिन श्री आचार्य जी महाप्रभु ने देखो, तब श्री आचार्य जी ने दामोदर दास से पूछी, जो दमला तू श्री गुसाई जी को कहा करके जानत है? तब दामोदर दास ने कही, जो महाराज हो तो इनको तुम्हारे पुत्र करके जानत हूँ। तब श्री आचार्य जी महाप्रभु दामोदर दास सो कहे, जो तू जैसे तू मोको जानत है तैसे इनको स्वरूप जानियो। वार्ता प्रसंग आठ। एक समय श्री गुसाई जी बैठे हैं, तब दामोदर दास ने कही, महाराज अपनो मार्ग निसंगता को नहीं रूप प्रकट करता है। और कही जो एक समय श्री महाप्रभु जी पौड़े हते, तब श्री गोवर्धन नाथ जी आप कहे जो जीव को उद्धार करो, लीला करता अवलंबन शुद्धि करता उद्दीपन भाव या प्रकार डेढ़ श्लोक कहे। श्रावण श्यामले पक्षे एकादश्याम महानिशि साक्षात भगवत प्रोक्तम तदक्षरसः उच्यते। ब्रह्म संबंध करणात् सर्वेषां देव जीवयो। यह डेढ़ श्लोक में सब आयो।
भाव प्रकाश सो ये अभिप्राय कहते हैं, श्रावण महीना के पति भगवान हैं। एक अमल जो उजियारो पक्ष भक्तजनन को हुए, भक्तजनन को है, तिन एकादशी को दिन प्रभुन को है। एकादश्याम, एकादश इंद्रिय की शुद्धि भक्तजन को करावे को महानिशी, जो अर्धरात्रि रासलीला में साक्षात भगवान भक्तन को निशंक हुई रहस्य वार्ता करत हैं, लीला में तैसे ही श्री आचार्य जी सो बोले, सगरे अक्षर कहते हैं। यहाँ ताई श्री आचार्य जी ऊपर भाव श्री गोवर्धन नाथ जी अब कहे, ब्रह्म संबंध कराओ सबको देह जीव को। ताते दामोदर दास ने श्री गुसाई जी सो कहो, जो भक्ति मार्ग के विस्तार की आज्ञा है सो तुम करो। अज्ञान जीव है या ही ब्रह्म संबंध ते दोष जाएंगे, अंगीकार कराए। एक श्लोक में लीला, आधे श्लोक में मार्ग की रीत, सब इनमें आयो। या प्रकार श्री गुसाई जी सो दामोदर दास ने कहो और तापाछे दामोदर दास की सहायता सो आपने श्रृंगार रस मंडन ग्रंथ कियो। वार्ता प्रसंग नौ। और प्रथम श्री आचार्य जी महाप्रभु दामोदर दास सो कहो, जो यह मार्ग तेरे लिए प्रकट कियो है, जो जहां लग श्री आचार्य जी के मार्ग की स्थिति है तहां ताई दामोदर दास की भी मार्ग में स्थिति गोप्य है। और दामोदर दास ने कहो, जो मैंने श्री ठाकुर जी के वचन सुने पर समझो नहीं। तासमय श्री आचार्य जी ने कहो, अजहु दस जन्म को अंतराय है। भाव प्रकाश ताको हेतु यह, जो जब लग श्री आचार्य जी महाप्रभु के मार्ग की स्थिति है तब लग दामोदर दास को प्रागट्य फेर फेर है। गोप्य रीत सो मार्ग को स्तंभ याते हैं। जो श्री आचार्य जी ने दामोदर दास के हृदय में भगवत लीला स्थापी, सो संपूर्ण सृष्टि के उद्धार के निमित्त दामोदर दास के जन्म दसलो मार्ग की स्थिति है। जैसे वल्लभ कुल को प्रागट्य है, तैसे ही भक्ति दृढ़ करण के लिए दामोदर दास को अनेक वैष्णवन में प्रागट्य है। वार्ता प्रसंग दस। एक समय श्री आचार्य जी सुंदर शिला के पास जाको पूजनी शिला कहे हैं, तहां चौकर के नीचे श्री आचार्य जी की बैठक है, तहां दामोदर दास की गोद में मस्तक धर आप पौड़े हैं। ता समय श्री गोवर्धन नाथ जी मंदिर ते श्री आचार्य जी के पास पधारे। तब दामोदर दास ने सैन ही में गोवर्धन नाथ जी सो कहो, जो तुम अभी यहाँ मत आओ, तुम चंचल हो।
श्री आचार्य जी जाग उठेंगे। तब श्री गोवर्धन नाथ जी ठाड़े होए रहे। तब श्री आचार्य जी जाग उठे, कहे बाबा वहां क्यों ठाड़े होए रहे हो, पास पधारो। तब श्री गोवर्धन धर पास आए श्री आचार्य जी सो कहे, जो तुम्हारो सेवक मोकू बरजो, जो यहाँ मत आओ। श्री आचार्य जी जाग उठेंगे, ताते मैं दूर ठाड़ो रहो। तब श्री आचार्य जी दामोदर दास ऊपर खींचन लागे, जो ते गोवर्धन नाथ जी को क्यों बरजे। तब श्री गोवर्धन नाथ जी कहे, इनसो क्यों खींचत हो, इनने अपनो धर्म राख्यो, इनको ऐसे ही चाहिए। तब श्री आचार्य जी श्री गोवर्धन को गोद में बैठाए कपोल परस कर कहे, बाबा कछु आज्ञा करो। तब श्री गोवर्धन धर कहे, मोको गाय बहुत प्रिय है। तब श्री आचार्य जी सद्दू पांडे को बुलाए वेद कर्म करवे की पवित्री हती सो दे कहे, या को दाम कर श्री गोवर्धन नाथ जी को गाय ले आओ। यहाँ दामोदर दास जी की वार्ता पूर्ण होए है। सब वैष्णवन को जय श्री कृष्ण, भगवत स्मरण।